Kareena Kapoor ने पहली और आखिरी बार Amrita Singh पर अपनी चुप्पी तोड़ी। करीना ने एक इंटरव्यू में कहा कि वो अमृता का बहुत सम्मान करती हैं और उनकी फैन रही हैं। साथ ही करीना ने कहा कि वो चाहती हैं कि अमृता और सैफ के बीच दोस्ती हो जाए। करीना ने कहा कि वो एक बार अमृता से मुलाकात कर चुकी हैं। करीना का ये इंटरव्यू वायरल हो गया है, जिसमें वो अपने पति Saif Ali Khan की एक्स वाइफ Amrita Singh के बारे में बात कर रही हैं। अपने दौर की सबसे खूबसूरत एक्ट्रेस रही Amrita Singh के प्यार में पटौती के नवाब Saif Ali Khan दीवाने हो गए थे। परिवार की नाराजगी के बावजूद सैफ ने बारह साल बड़ी अमृता से साल उन्नीस सौ इक्यानवे में शादी रचाई, लेकिन कुछ सालों बाद दोनों की शादीशुदा जिंदगी तहस नहस हो गई और आखिरकार साल दो हज़ार चार में दोनों ने तलाक ले लिया। अमृता को तलाक देने के बाद सैफ की जिंदगी में कई हसीनाएं आईं और आखिरकार Kareena Kapoor उनका दिल जीतने में कामयाब रहीं। साल दो हज़ार ग्यारह में सैफ ने करीना को अपनी बेगम बनाया और उनसे शादी कर ली। अमृता सैफ और करीना की शादी में शामिल नहीं हुई, लेकिन उन्होंने दोनों बच्चों सारा और इब्राहिम को शादी में तैयार करके भेजा था। करीना से हर बार ये सवाल पूछा जाता रहा है कि उनके और Amrita Singh के बीच रिश्ते कैसे हैं, क्या वो कभी मिले हैं, क्या अमृता उनसे नफरत करती हैं। कुछ साल पहले करीना ने एक इंटरव्यू में कहा था कि वो अमृता को फिल्मों के जरिए जानती हैं और वो उनकी बहुत बड़ी फैन रही हैं। साल दो हज़ार आठ में करीना ने जब we met की सक्सेस के बाद सैफ के साथ अपने रिश्ते को लेकर बात की थी। तब करीना सैफ एक दूसरे को डेट कर रहे थे। करीना ने तब इंटरव्यू में कहा था, मैं शादी और बच्चे चाहती हूँ, मैं इस रिश्ते के लिए कुछ भी करने को तैयार हूँ। मेरे लिए सैफ बहुत मायने रखते हैं और मैं हमेशा उनके साथ रहूंगी। मैं सैफ की पहली वाइफ अमृता की बहुत इज्जत करती हूँ, मैं उनकी फैन रही हूँ। मैं इस बात का भी सम्मान करती हूँ कि सैफ शादीशुदा थे और उनके दो बच्चे हैं। सैफ की ज़िंदगी में अमृता का हमेशा अहम स्थान रहेगा क्योंकि वो उनकी पहली पत्नी हैं और उनके बच्चों की माँ भी हैं। मैंने सैफ से कह दिया है कि अमृता को हमेशा सम्मान मिलता रहे। मेरे माता पिता ने मुझे यही सिखाया है। वो बस एक शादी थी जो चल नहीं सकी। मैं सैफ को इस बात के लिए प्रोत्साहित करती हूँ कि उनकी अमृता के साथ दोस्ती रहे तो बहुत अच्छा होगा। करीना ने ये इंटरव्यू सैफ से शादी करने से पहले दिया था। करीना और अमृता की एक बार मुलाकात हो चुकी है। अमृता अपनी बेटी सारा को करीना से मिलाने के लिए कभी खुशी कभी गम के सेट पर आई थी। सैफ और करीना की शादी के दौरान ऐसी खबरें थी कि अमृता इस रिश्ते से काफी गुस्सा हो गई थी। हालांकि अमृता ने बाद में दिए अपने एक इंटरव्यू में इन सभी बातों को खारिज कर दिया था। अमृता ने कहा था कि उन्हें कभी सैफ और करीना के रिश्ते से कोई परेशानी नहीं हुई। अगर ऐसा होता तो वो कभी अपने बच्चों को एक्स पति की शादी के लिए तैयार करके नहीं भेजती। हालांकि सैफ और उनकी मां शर्मिला टैगोर आज भी अमृता को पसंद नहीं करते। वो बातों ही बातों में कह चुके हैं कि अमृता ने उनकी जिंदगी नरक कर दी थी। ब्यूरो रिपोर्ट, Bollywood pe charcha.